नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। उत्तर प्रदेश में दो मालगाड़ियों की जबरदस्त भिड़ंत से हड़कंप मच गया। सुलतानपुर जंक्शन के दक्षिणी केबिन के पास गुरुवार सुबह दो मालगाड़ियों के आमने सामने टक्कर हो गई। इस हादसे में चार लोग घायल हुए हैं और ये चारों ही ड्राइवर हैं। इनकी हालत स्थिर बताई जा रही है। इस जबरदस्त टक्कर के बाद एक मालगाड़ी के करीब छह डिब्बे पटरी से उतर गए। हादसे के बाद लखनऊ, वाराणसी और अयोध्या प्रयागराज रेलवे ट्रैक पूरी तरह से बाधित हो गया है। हादसे की जानकारी होते ही रेलवे अधिकारियों में हड़कंप मच गया। आनन फानन में जीआरपी सहित रेलवे अधिकारियों की टीम मौके पर पहुंची और राहत और बचाव कार्य में वो जुट गए। लखनऊ, वाराणसी और अयोध्या प्रयागराज रेलवे ट्रैक बाधित होने से सैकड़ों की संख्या में ट्रेनें जहां तहां खड़ी हो गई। इस पूरे मामले में रेलवे की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है। गनीमत थी कि पैसेंजर वाली गाड़ियां नहीं थी, वरना जान माल की भारी क्षति हो सकती थी। जानकारी के मुताबिक सुल्तानपुर जंक्शन के दक्षिणी केबिन के पास एक ही ट्रैक पर दो मालगाड़ियों के आ जाने से यह हादसा हुआ। गनीमत ये रही कि इस हादसे में किसी की जान नहीं गई। हादसे के तुरंत बाद रेलवे के बड़े अधिकारी मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। फिलहाल ट्रैक से गाड़ियों के वैगन को हटाकर रूट पर रेलों की आवाजाही बहाल करने की कोशिश शुरू कर दी गई है। बताया जा रहा है कि गुरुवार सुबह तकरीबन साढ़े पाँच बजे लखनऊ और वाराणसी की ओर से आ रही दो मालगाड़ियों की आमने सामने टक्कर हो गई। इस घटना में वाराणसी की ओर से आ रही मालगाड़ी का ड्राइवर घायल हो गया, साथ ही तीन और ड्राइवर भी मामूली रूप से घायल हुए हैं। वहीं हादसे के बाद दोनों मालगाड़ियों के इंजन तो क्षतिग्रस्त हो ही गए हैं, साथ ही एक मालगाड़ी के कई डिब्बे पटरी से उतर गए। हालांकि अभी अधिकृत तौर पर रेलवे की ओर से इस बारे में कोई बयान जारी नहीं किया गया है। वहीं सुल्तानपुर में मालगाड़ी हादसे के बाद प्रयागराज आने वाली सरयू एक्सप्रेस और फैजाबाद पैसेंजर कैंसिल कर दी गई है। गुरुवार को अयोध्या जाने वाली दोनों ट्रेनें फैजाबाद पैसेंजर और सरयू एक्सप्रेस का संचालन अप और डाउन लाइनें दोनों पर नहीं होगी। इसी तरह कुल पांच ट्रेनें कैंसिल की गई है, जबकि दस ट्रेनों के रूट डाइवर्ट किए गए हैं। भारतीय रेलवे ने इसकी पूरी जानकारी अपने अधिकृत साइट और संबंधित स्टेशनों को जारी करके दी है। बाकी खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनभावना टाइम्स। नमस्कार।